हेलो एवरीवन, तो फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel English with Bipul sir में। और जैसा कि आपने देखा कि अभी कुछ दिन पहले हमने इंटर बिहार बोर्ड के जो बच्चे हैं ट्वेल्थ के, उनके जो एग्ज़ाम्स आने वाली है 2024 में, उसकी इंग्लिश की तैयारी कैसे करें उसके ऊपर हमने एक सीरीज़ स्टार्ट की है। और उस सीरीज़ में मैंने ये बताया है phase one, phase two, phase three और फेज़ फोर कि किस तरह से अपने प्रिपरेशन को हम फाइनल रूप दें। तो आप देख सकते हैं कि कुछ दिन पहले मैंने फेज़ वन वीडियो डाला था और अभी जो देखिए लिखा हुआ क्या, preparation twelfth Bihar board, phase two second, और ये जो ड्यूरेशन है मैंने कितना पंद्रह दिन का दिया है, फिफ्टीन डेज़ का दिया है। तो मैं पहले बता दूं आपको ये फेज़ है क्या, जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा है। <clears throat> इसमें हमने सबसे पहले ये किया है कि जो आपकी सिलेबस है इंग्लिश की ट्वेल्थ बिहार बोर्ड की, जो हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होना है, तो उसमें प्रिपरेशन कैसे करें स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि हम पढ़ते तो है लेकिन कोई प्लानिंग नहीं होती है, तो विदाउट प्लानिंग आपको काफ़ी मुश्किल होगी। और आप सबको मालूम है कि विथ अ प्लान हमें सक्सेस रेट वो ज़्यादा मिलता है। तो फेज़ वन की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो पीछे जाके आप फेज़ वन का वीडियो देख लें, क्योंकि उसको करने के बाद ही आप फेज़ टू पे आएँ। जब तक फेज़ वन कंप्लीट ना हो फेज़ टू को बिल्कुल टच भी ना करें। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। और आप चैनल पर नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दें, लाइक ज़रूर करें, कम से कम लाइक करने में कंजूसी ना करें, बिकॉज आपका लाइक हमें और अच्छे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट करता है। शेयर करें अपने फ्रेंड्स को ताकि मैक्सिमम बच्चे इसका बेनिफिट उठा सकें। तो देखिए फेज़ टू में क्या है, ये पंद्रह दिन के अंदर फिफ्टीन डेज़ में आपको प्रिपेयर करनी है, कंप्लीट करनी है। ओके, देखिए मैंने सबसे पहले क्या लिखा है, revise the phase one at least twice a week. इसका मतलब क्या हुआ कि आपको जो फेज़ वन में जो मैंने जो भी सिस्टम बताया कैसे कैसे क्या प्रिपेयर करना है, कितने दिन में प्रिपेयर करना है, तो आप उसको करने के बाद ही फेज़ टू स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले क्या करना, रिवाइज द फेज़ वन. जो फेज़ वन में आपने जो भी पढ़ा, जो भी प्रिपेयर किया, जो भी मैंने बताया था, एटलीस्ट यानी कि कम से कम ट्वाइस अ वीक। तो जब फेज़ टू आप स्टार्ट करेंगे तो ऐसा नहीं कि फेज़ वन को छोड़ देंगे, ये गलती कभी नहीं करना है। आपने फेज़ वन में जो कुछ भी कंप्लीट किया है उसको क्या करेंगे, ट्वाइस अ वीक, एक सप्ताह में कम से कम दो बार उसको आप क्या करेंगे, पूरे अच्छे से उसको रिवाइज करेंगे। इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि पूरे अच्छे से क्या करना है, रिवाइज करना है। देन अब जो बारी आती है फेज टू की, उसमें क्या करें, देखिए आंसर दिस. मैंने कुछ important questions story of English आपके बुक से यहाँ पे लिखे हैं जिसको कि यू हैव टू प्रिपेयर। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि name the countries where English is used as mother tongue, second language और फॉरेन लैंग्वेज। यानी क्वेश्चन क्या है कि आपको उन देशों का नाम बताना है जहाँ पे इंग्लिश का यूज़ मदर टंग यानी कि मातृभाषा के रूप में होता है, उन देशों का नाम जहाँ सेकेंड लैंग्वेज, सेकेंड लैंग्वेज को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज भी कहते हैं, कामकाज की भाषा, मदर टंग का मतलब मातृभाषा, और फॉरेन लैंग्वेज यानी कि विदेशी भाषा।
तो जिन बच्चों ने भी पढ़ा हुआ उनको मालूम है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो स्टडी ऑफ इंग्लिश के लेसन सिक्स में जाके आप इसका आंसर वहाँ से देख लेंगे और बहुत जल्दी हम लोग इन सारे का आंसर्स भी लेके आपके सामने आएंगे। Second, name the different types of a drama, है ना, ड्रामा का डिफरेंट टाइप्स क्या होता है उसको आप अच्छे से, अ, लर्न करेंगे, राइट करके प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि रिटन और ओरल दोनों तरह से आपको प्रैक्टिस करना है। जैसे ना ड्रामा का टाइप्स ट्रेजिडी है, कॉमेडी है, ट्रेजी कॉमेडी है, मेलो ड्रामा है, फार्स है, मास्क है, तो इन सबको अच्छे से लर्न करेंगे स्पेलिंग के साथ। थर्ड क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, name the dialects of old English, middle English. तो आपको डायलेक्ट, अ, याद करना है किसका, ओल्ड इंग्लिश का और मिडिल इंग्लिश का। ओल्ड का चार था, मिडिल का पाँच, तो उन सबको लिख के लैंग्वेज प्रॉपर होनी चाहिए, अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। फोर क्वेश्चन देखिए आया हुआ क्वेश्चन भी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। थर्ड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, who are known as university wits. University wits किन्हें कहा गया था, राइट their name, उसका नाम लिखना है, ठीक है। यूनिवर्सिटी विट्स जो शेक्सपियर की इमीडिएट, अ, अ, फॉलोअर्स थे उनको कहा गया है, तो इन सबको अच्छे से थॉमस लिली था, जॉन कीट्स थे, इन सबको याद करना है। Then I name the different dramatic element, drama का एलिमेंट्स कौन कौन सा मेन के उसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो, अ, एलिमेंट्स हैं उनको याद करेंगे। Then सिक्स क्वेश्चन तो आपका मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, what you mean by the great vowel shift. Great vowel shift से आप क्या समझते हैं, इसका कब हुआ, कौन से पीरियड में हुआ, जैसे मिडिल इंग्लिश में हुआ, कब से कब हुआ, तो AD fourteen hundred to fifteen hundred में हुआ, इसमें क्या हुआ था, तो वॉवेल्स जो लॉन्ग वॉवेल्स थे उनके प्रोनाउंसिएशन को चेंज किया गया था। इस तरह से हिंदी में, इंग्लिश में हर तरीके से दिमाग में अच्छे से सेट कर लेना है। Then एक क्वेश्चन है कि what made English from a highly inflectional language into an analytic one. इसका देखिए क्वेश्चन भी आ चुका है बोर्ड में कि what made English from a highly inflectional, मतलब इंग्लिश को किस चीज़ ने काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेक्शनल प्रभावशाली से इनटू एन एनालिटिक समझने वाली भाषा है, वो कौन कौन से फैक्टर थे जिसने इंग्लिश जब शुरू शुरू आई थी तो काफ़ी ज़्यादा लगती थी कि भाई ये टफ लैंग्वेज है, हमारे बस की नहीं है, काफ़ी इन्फ्लेक्शनल लैंग्वेज थी, तो कौन कौन से वो फैक्टर हैं, किस फैक्टर ने इंग्लिश को एक एनालिटिक, एक समझने वाली भाषा, एक सिंपल भाषा बना दी। What next है number eight, what realisation led to the borrowing from different languages. आप सबको मालूम है कि इंग्लिश जो है उसमें जो वोकेबलरी है दुनिया का सबसे बड़ा वोकेबलरी है, और उसका सबसे बड़ा जो कारण है वो क्या है, उसका बोरोइंग नेचर, और इसके बोरोइंग नेचर के कारण इंग्लिश को दुनिया का सबसे इम्प्योर लैंग्वेज कहा जाता है। याद रखना है कि दुनिया का सबसे अगर इम्प्योर लैंग्वेज है वो कौन सा है, इंग्लिश है। क्यों? बोरोइंग नेचर के कारण। तो क्वेश्चन ही पूछा कि क्या वो रियलाइजेशन, क्या फील करके, क्या महसूस करके, वो कौन से फैक्टर थे जो इंग्लिश को ले, ले गए किसकी तरफ, बोरोइंग फ्रॉम डिफरेंट लैंग्वेज, कि उसने बाकी दूसरे भाषाओं से जैसे कि, अ, लैटिन से, स्कैंडिनेवियन से, फ्रेंच से, जर्मन से, आखिर क्या कारण था कि इंग्लिश ने अलग-अलग भाषाओं से वर्ड्स को बोरो करना स्टार्ट किया, तो उसका रीजंस लिखना है।
देन अब बात करते हैं रेनबो जो आपकी बुक है, मेन बुक जो आपकी है रेनबो, उसके बारे में। तो रेनबो में आपको फ़िलहाल पहले बार में दो पोएम दिया गया था, इस बार फिर मैंने दो पोएम दिया है। फर्स्ट पोएम है माई ग्रैंड मदर हाउस और सेकंड है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। तो पहले फेज़ में आपने लर्न किया था, प्रिपेयर किया था एपिटाफ और द सोल्जर, और इस फेज़ में क्या करना है आपको, ग्रैंड मदर हाउस और सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ को प्रिपेयर करना है। अब प्रिपेयर का मतलब पोएम्स को अच्छे से पढ़ना है, दोनों पोएम्स को उसकी लाइंस को देखनी है, एक बार खुद से उसका हिंदी करके समझना है। अबाउट पोएट, जो उसमें पोएट है उनके बारे में, उनका कब बर्थ हुआ, कब डेथ हुआ, उनको कौन सा अवार्ड मिला, वो किस टाइप के पोएट थे, देन उनका कहाँ से वो बिलोंग करते हैं, उनका इंपॉर्टेंट वर्क कौन कौन सा है, ये दोनों याद करना है आपको। और देन क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव्स जो लिखवाए गए हैं उसको करेंगे। अगर आपके पास सपोज़ आप कहीं और क्लास करते हो, कुछ भी हो तो वहाँ पढ़ाया गया होगा, या फिर आपके पास ऑब्जेक्टिव की बुक होगी, वहाँ से आप कर सकते हैं। एक्सरसाइज में जो क्वेश्चंस उसको पढ़ें, और सबसे इंपॉर्टेंट रटने पर ध्यान न दें। रटने से पहले आप क्वेश्चंस को हिंदी करके देखें, क्वेश्चन क्या कह रहा है उसका खुद से एक आंसर करें हिंदी में, देन ट्राई टू लर्न। तो ये दोनों आपको कंप्लीट करना है। और ग्रामर सेक्शन में इस बार आपको आर्टिकल और टाइम एंड टेंस इन दोनों को करना है। तो आई होप कि आपने पूरे अच्छे से सिस्टम को समझा है कि क्या करना है, कैसे करना है। तो आप एक बार फिर से अच्छे से मैं आपके सामने करता हूं ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सकें। <clears throat> सबसे पहले क्या करना है, रिवाइज द फेज़ वन का जो भी क्वेश्चन था उसको करना है दो बार सप्ताह में। कुछ questions important story of English के लगभग एट क्वेश्चंस है, इन सारे क्वेश्चंस को आप अच्छे से करेंगे। और मैं एक बात बता दूं कि हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है और ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर से। जो भी बच्चे ऑनलाइन या ऑफलाइन जुड़ना चाहते हैं वो हमें कांटेक्ट करें। हमारा नंबर है nine one one three one one five zero three zero. आप व्हाट्सएप पे मैसेज करें, आपको रिप्लाई मिलेगा कोर्स की डिटेल्स, उसकी फ़ी के बारे में। और ये कोर्स आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। तो लिमिटेड सीट्स हैं ऑफलाइन बच्चों के लिए, और जो ऑनलाइन करना चाहते हैं वो भी कांटेक्ट करें। तो अच्छे से आप सारी चीज़ों को समझें, स्टेप बाय स्टेप काम करें। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक ज़रूर करें, शेयर कर दें अपने दोस्तों के बीच में इसको। Okay, thank you for watching.